नमस्कार सर, मेरा नाम राजू है। आज से नौ साल पहले एक इन्वेस्टर का मैं पैसा देख रहा था कि नौ साल पहले उन्होंने पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट किया था निपॉन ग्रोथ fund में और उनके पोर्टफोलियो में आज सोलह लाख पच्चीस हज़ार रुपया है। ये एक जवान है जिन्होंने पाँच लाख रुपया नौ साल पहले इन्वेस्ट किया था। पचास पचास हज़ार रुपया करके दस महीने में जब ये यूएन मिशन के लिए जा रहे थे तो उन्होंने पचास हज़ार का SIP किया निपॉन ग्रोथ fund में और पाँच लाख रुपया इन्वेस्ट करके छोड़ दिया। आज नौ साल के बाद उनका पोर्टफोलियो देखते हैं तो चौदह परसेंट के रेट से सोलह लाख पच्चीस हज़ार रुपया उनके अकाउंट में है। जब आप अपने जवानों से मॉर्निंग परेड में हाथ खड़ा करके पूछेंगे कि आपने पैसा कहाँ कहाँ इन्वेस्ट किया है तो बोलेंगे इंश्योरेंस में पैसा इन्वेस्ट किया है, सहारा में पैसा इन्वेस्ट किया है, बाइक बोट के चेन सिस्टम में पैसा इन्वेस्ट किया है, सिक्योर लाइफ में पैसा इन्वेस्ट किया है। तो आपको पता चलेगा ये क्या सब चीज़ है, ये तो हमने कभी सुना ही नहीं है। एज ए ऑफिसर आप इन सब कैटेगरी में पैसा कभी लगाते ही नहीं होंगे, कभी सुना भी नहीं होगा जहां आपके जवान पैसा इन्वेस्ट करते हैं। तो वहां उनका एक बार आप काउंसलिंग करके उनको गाइड करेंगे कि SIP में पर मंथ करें, मात्र साढ़े सात हज़ार रुपया करें, पाँच पाँच सौ रुपया का fund लें, एक एक हज़ार का fund लें, साढ़े सात हज़ार का SIP चलाएं, आने वाले अठारह साल तक चलाएं। आज नौकरी लगा, आज से ही साढ़े सात हज़ार का SIP शुरू कर दें, अठारह साल तक पंद्रह परसेंट का रिटर्न कैलकुलेट करूं तो सोलह लाख बीस हजार जमा होगा और वैल्यू बनता है बेरासी लाख इक्यासी हजार रुपया। जब रिटायर करते हैं अठारह साल के बाद तो पंद्रह सोलह सत्रह लाख रुपया फौज की तरफ से मिलता है, लेकिन वही साढ़े सात हजार का SIP चला दें तो अस्सी बिरासी लाख रुपया हो जाता है। मुझे ये पर्सनली बहुत बुरा लगता है कि एक जवान रिटायरमेंट के बाद 16, 17, 18 साल नौकरी करने के बाद किसी कंपनी में सिक्योरिटी के लिए जॉब तलाश कर रहे हैं या जॉब कर रहे हैं, ये देखते ही एक ही चीज फील होता है कि इनको किसी ने गाइड नहीं किया। अगर गाइड किया होता तो उनके पास उतना पैसा होता जिस पैसे से रिटायरमेंट के बाद आराम से अपना वो जीवन यापन कर सकते थे और वो वही काम करते जिस काम को करने में उनको मन लगता है। आप अपने जवानों को इक्विटी SIP के बारे में एजुकेट करना चाहते हैं तो आप मुझसे गूगल मीट करा सकते हैं अपने मंथली मीट में, ट्रेनिंग प्रोग्राम में। मेरा जो ऑनलाइन क्लास होता है गूगल मीट पे वो मात्र 30 से 40 मिनट का होगा। उस 30 से 40 मिनट के बाद जवान खुद डिसाइड कर सकते हैं कि उनको अपने मेहनत का पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना चाहिए। कोई जरूरी नहीं है कि मुझसे mutual fund खरीदना है, किसी भी एसबीआई के ब्रांच में जाके एसबीआई का mutual fund खरीद सकते हैं, एचडीएफसी, आईसीआईसीआई, एक्सिस के ब्रांच में जाके ये mutual fund खरीद सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो आप अपने व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। Thank you so much. जो लोग मुझे यूट्यूब और फेसबुक पे देख रहे हैं, मैं एक mutual fund डिस्ट्रीब्यूटर हूं। मुझसे जुड़ने के लिए जो ऐप लिंक में दिया गया है उसमें रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप मुझसे व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं कि आपको mutual fund का शुरुआत कहां से करना चाहिए। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much.